नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं ए टू जेड क्लास में प्रश्नावली वन पॉइंट वन। इससे पहले हम वास्तविक संख्याओं के बारे में हमने पढ़ा था लास्ट कक्षा में। अब हम पढ़ने जा रहे हैं एक पॉइंट एक। इसके अंदर फर्स्ट सवाल दिया गया हमें स्क्रीन पर है, जो कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। हमें अभाज्य संख्याओं गुणनखंडों को गुणनफल के रूप में व्यक्त करना है, तो इसमें हमें फर्स्ट नंबर पॉइंट दिया गया है कि एक सौ चालीस। एक सौ चालीस हम पहले अभाज्य गुणनखंड करते हैं। हमें संख्या दी गई है एक सौ चालीस और एक सौ चालीस के अभाज्य गुणनखंड पहले करते हैं। हम सबसे छोटी संख्या का भाग देते हैं, तो इसके अंदर सबसे छोटी संख्या जाएगी दो। दो के अंदर दो का हम एक सौ चालीस के अंदर भाग देंगे तो हमारे पास एक सौ चालीस में दो का भाग देने पर हमारे पास आते हैं सत्तर। अब सत्तर के अंदर हम वापस छोटी संख्या का भाग देते हैं कि इसमें भाग जाता है या नहीं जाता। इसमें फिर दो का भाग दिया जाएगा, दो का भाग देते हैं तो इस पर आता है पैंतीस। अब पैंतीस दो के पाड़े में आता नहीं है, दो के पाड़े में नहीं आता, तीन के पाड़े में पैंतीस नहीं आता है। इसके बाद में हम देते हैं भाग पाँच का। अगर हम पाँच का भाग देंगे तो ये जाएगा सात बार। अब ये सात अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या के अंदर हम सात का ही भाग दे सकते हैं और नीचे आएगा एक। इस प्रकार से हमने एक सौ चालीस के अभाज्य गुणनखंड निकाले। तो हम इसके नीचे लिखेंगे एक सौ चालीस बराबर दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा सात। इस प्रकार से हमने एक सौ चालीस के अभाज्य गुणनखंड किया। इस प्रकार से हमारा फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट होता है। इसके बाद हम निकालते हैं बी पॉइंट में दिया गया हमें एक सौ छप्पन। एक सौ छप्पन के हमें अभाज्य गुणनखंड सबसे पहले हम देते हैं सबसे छोटी संख्या का भाग। तो सबसे छोटी संख्या हमारे पास दो, दो का इसके अंदर भाग दिया जाएगा तो आते हैं अठहत्तर, अठहत्तर अठहत्तर के अंदर दो का भाग दिया जाता है तो हमारे पास आते हैं उनचालीस और उनचालीस के अंदर दो का भाग जाता नहीं है। इसके बाद ही हम भाग देते हैं तीन का। अगर इसके अंदर तीन का भाग दिया जाएगा तो तीन का भाग देने पर हमारे पास आते हैं तेरह और तेरह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या के अंदर एक तथा स्वयं के अलावा अन्य संख्या किसी का भाग नहीं जाता है, तो हम इसमें भाग देंगे तेरह का और तेरह का भाग देंगे तो नीचे आएगा एक। तो इस प्रकार से हम एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड इस प्रकार से किए जाते हैं। और हम लिखेंगे नीचे एक सौ छप्पन बराबर दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तेरह। अगर इन संख्या को वापस मल्टीप्लाई किया जाएगा, गुणा किया जाएगा तो हमारे पास एक सौ छप्पन आते हैं। इसके बाद में हमें थर्ड पॉइंट दिया गया है अड़तीस सौ पच्चीस। अब हम अड़तीस सौ पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड इस प्रकार से करेंगे कि अड़तीस सौ पच्चीस के अंदर हम सबसे पहले छोटी संख्या का भाग देंगे तो छोटी संख्या दो का भाग जाता नहीं क्योंकि अंतिम अंक पाँच है, तो हम इसमें भाग देते हैं तीन का। अगर इसके अंदर तीन का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं बारह सौ पिचहत्तर। इसके बाद में बारह सौ पिचहत्तर के अंदर अंतिम अंक है पाँच, जिसके अंदर हम पहले भाग देते हैं तीन का। अगर इस संख्या के अंदर तीन का भाग दिया जाएगा तीन का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं चार सौ पच्चीस। अब चार सौ पच्चीस का अंतिम अंक पाँच है तो इसके अंदर तीन का भाग तो जाता नहीं है, हम देते हैं फिर भाग पाँच का। अगर इसके अंदर पाँच का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं पिचासी। अब पिचासी के अंदर अंतिम अंक वापिस पाँच है तो हम भाग देते हैं वापिस पाँच का। अगर इसके अंदर पाँच का भाग देते हैं तो पाँच की पहाड़ी को सत्रह बार बोलते हैं तो हमारे पास पिचासी आता है। अब सत्रह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य के अंदर से एक तथा स्वयं के अलावा किसी का भाग नहीं जाता है तो हम सत्रह का भाग देते हैं और हमारे पास आता है नीचे एक। इस प्रकार से हमने अड़तीस सौ पच्चीस के अभाज्य गुणन किए। तो हम इसके नीचे लिखेंगे अड़तीस सौ पच्चीस बराबर क्या आया था हमारे पास तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा सत्रह। अगर इस संख्या को वापस मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है अड़तीस सौ पच्चीस। इस संख्या को हम दूसरे रूप से लिख सकते हैं, जैसे तीन दो डबल बार है तो तीन की पावर दो गुणा पाँच हमारे पास दो बार है तो पाँच की पावर दो गुणा सत्रह। अगर इस संख्या को वापस मल्टीप्लाई किया जाएगा तो हमारे पास आते हैं अड़तीस सौ पच्चीस। इसके बाद में फोर्थ पॉइंट दिया गया हमें पाँच हज़ार पाँच। हम पाँच हज़ार पाँच के अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो पाँच हज़ार पाँच के अभाज्य गुणनखंड के अंदर देखते हैं कि अंतिम अंक कितना है। अंतिम अंक हमारे पास है पाँच, तो हम पहले पाँच का भाग देते हैं। पाँच पाँच का भाग देंगे तो इसके अंदर हमारे पास आता है एक हज़ार एक। अब एक हज़ार एक के अंदर हम भाग देते हैं फिर सात का। अगर इसके अंदर सात का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं एक सौ तैंतालीस। अगर एक सौ तैंतालीस आते हैं तो एक सौ तैंतालीस के अंदर फिर हम भाग देते हैं, क्योंकि अंतिम अंक कितना है तीन है, तो हम इसके बाद में देते हैं ग्यारह का भाग, और ग्यारह का भाग देंगे तो हमारे पास आएगा तेरह, और तेरह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या के अंदर हम भाग भाग देते हैं तो एक अभाज्य संख्या के अंदर भाग देते हैं तो हमारे पास आता है एक। इस प्रकार से हमने पाँच हज़ार पाँच के अभाज्य गुणनखंड कंप्लीट किए। अब इसके नीचे लिखते हैं हम पाँच हज़ार पाँच बराबर पाँच गुणा सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह। इसको अगर वापस मल्टीप्लाई किया जाएगा तो हमारे पास आते हैं पाँच हज़ार पाँच। इस प्रकार से हमने फर्स्ट पॉइंट के चारों पॉइंट को कंप्लीट करते हैं। इसके बाद में हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन। अगर इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अन्यथा आप कॉपी के अंदर नोट कर सकते हैं। इसके बाद में हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। हाँ, इसके बाद में हमें question number second N C E R T book में दिया गया है कि निम्न युग्मों के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एच सी एफ तथा एल सी एम है, H C F multiply L C M है। तो इसमें हमें तीन पॉइंट दिए गए। पहला पॉइंट दिया गया है छब्बीस व इक्यानवे। तो हम पहले इसके अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं और अभाज्य गुणनखंड निकालने के बाद में हम इसका एच सी एफ एल सी एम निकालेंगे तथा इसकी हम जाँच करेंगे कि H C F into L C M होता है। तो हम फर्स्ट पॉइंट की बात की जाए तो फर्स्ट पॉइंट में हमें पहली संख्या दी गई है छब्बीस। हम छब्बीस के पहले अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो इसके लास्ट में अंतिम अंक हमारे पास दो, तो हम पहले दो का भाग देंगे तो हमारे पास कितना आएगा तेरह। अगर हम तेरह के अंदर कितने का भाग जा सकता है तेरह के अंदर, क्योंकि तेरह एक अभाज्य संख्या है और अभाज्य संख्या के अंदर स्वयं तथा एक का भाग जाता है तो तेरह का भाग देंगे तो हमारे पास तेरह आएगा। इस प्रकार से हमने छब्बीस के छब्बीस का अभाज्य गुणनखंड हो गया हमारे पास दो गुणा तीन। इसके बाद हमें दूसरा पॉइंट दिया गया है छियानवे इक्यानवे सॉरी इक्यानवे इक्यानवे के अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो अंतिम अंक कितना है, एक है, तो हम पहले भाग देते हैं छोटी संख्या सात का, और अगर सात के पहाड़े को तेरह बार बोलेंगे तो हमारे पास आता है इक्यानवे। अब तेरह अभाज्य संख्या है तो तेरह का भाग तेरह में देंगे, तो इस प्रकार से हम इक्यानवे के अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। कैसे, सात गुणा तेरह, इस प्रकार से दो गुणनखंड होते हैं। उसके बाद में हमें पूछा गया था एच सी एफ तथा एल सी एफ, तो हम पहले निकालते हैं दोनों संख्याओं का H C F. H C F निकालते हैं छब्बीस का और इक्यानवे का। एच सी एफ होता क्या है, एच सी एफ दोनों की गुणनखंड की उपनिवेश संख्या होती है तथा जो संख्या है उनकी न्यूनतम घात एच सी एफ कहलाती है। इसके अंदर देखो कि न्यूनतम घात कौन सी है, कौन सी संख्या इसमें कॉमन है, तो हमारे पास दोनों में संख्या कॉमन है तेरह तेरह, तो इसका एच सी एफ हो जाएगा तेरह। इसके बाद में बात की जाएगी एल सी एम की, तो एल सी एम आता है हमारे पास छब्बीस और इक्यानवे के। एल सी एम निकालेंगे तो जो जितनी संख्या है इसको हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास प्राप्त होता है एल सी एम। हमारे पास संख्या एक तो है दो, दूसरी सात और इनमें से एक लीजिए तेरह। अब इसको गुणा करेंगे तो हमारे पास एल सी एम प्राप्त होता है। दो को मैं सात से गुणा करता हूं तो मेरे पास आता है चौदह और गुणा तेरह, चौदह को तेरह को गुणा किया जाएगा तो एक सौ बयासी आते हैं। अब हमें पूछा गया था कि दो संख्याओं का गुणनफल एच सी एफ गुणा एल सी एम है, हमें इसकी जांच करनी है। तो हम पहले बताते हैं इसकी जांच, ये पॉइंट लिख देते हैं जांच, कि एग्जामिनर को पता चल जाए कि यहाँ पर इसकी जांच की गई है। तो हम पहले निकालते हैं कि क्या कि दो संख्या कौन सी कौन सी हमारे पास, ए गुणा बी बराबर H C F multiply L C M. हमें दो संख्याओं के गुणनफल के बराबर हमें एच सी एफ और एल सी एम निकालना है। तो हमारे पास पहली संख्या कौन सी थी, पहली संख्या हमारे पास दी गई है छब्बीस, दूसरी संख्या दी गई है इक्यानवे। तो हम एक की जगह पर मानते हैं छब्बीस और गुणा बी की जगह पर मानते हैं हम इक्यानवे बराबर एच सी एफ हमें अभी निकाला है कि एच सी एफ हमारा आया था तेरह, तो हम एच सी एफ की जगह पर लिख देते हैं तेरह, एल सी एम हमने निकाला था एक सौ बयासी। अब अगर इन दोनों को संख्या को गुणा करते हैं और इन दोनों संख्या को गुणा करते हैं, अगर दोनों संख्या को गुणा करने पर अगर इसका मान दोनों का समान आता है, बराबर आता है, तो हमारी ये जांच और हमने जो गुणनखंड किए हैं वो हमारे सही है, अन्यथा ये गलत है। तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हम देखते हैं कि कितना आता है। अगर इन दोनों संख्या को गुणा किया जाता है तो हमारे पास आते हैं तेईस सौ छियासठ और इन दोनों संख्या को गुणा किया जाता है तो हमारे पास आते हैं तेईस सौ छियासठ। कहने का मतलब क्या हुआ कि हमारे पास दोनों पक्ष एल एच एस और आर एच दोनों बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि L H S equal to R H S. इस प्रकार से हमने इस फर्स्ट पॉइंट की एल सी एम, एच सी एफ और इसकी सत्यता की जांच कर दी। इस प्रकार से हमारा फर्स्ट पॉइंट कंप्लीट होता है। इसके बाद में हम बात की जाए सेकंड पॉइंट की, हमें सेकंड पॉइंट के अंदर दिया गया पाँच सौ दस और बानवे, तो हम इन दोनों संख्या के अभाज्य गुणनखंड पहले करते हैं। पहले हम गुणनखंड करते हैं पाँच सौ दस का, पाँच सौ दस का। इसका अंतिम अंक कितना है, जीरो है, तो हम सबसे छोटी संख्या का भाग देंगे पहले। तो छोटी संख्या का भाग देंगे तो हमारे पास आता है दो सौ पचपन। अगर आप दो सौ पचपन आ गया तो ये देखो कि दो सौ पचपन कितने के पहाड़े में आते हैं। अगर मैं इसकी दो के बाद में तीन लेता हूँ यहाँ पर, तो अगर इसके अंदर तीन का भाग दूंगा तो मेरे पास आते कितने, पिचासी आते हैं। मैंने पिचासी लिख दिए। अब अंतिम अंक कितना है, पाँच है, तो मैं अंतिम अंक पाँच है तो मैं पहले पाँच का भाग देता हूँ। इसके बाद में अगर इसके अंदर पाँच का भाग दिया जाएगा तो पाँच के पहाड़े को सत्रह बार बोला जाता है, तो मेरे पास पिचासी आते हैं। अब आपको पता है कि ऑलरेडी सत्रह क्या है, एक अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या के अंदर स्वयं तथा एक के अलावा अन्य संख्या किसी का भाग नहीं जाता है, तो मैं पहले सत्रह का इसके अंदर भाग देता हूँ। अगर सत्रह का इसके अंदर भाग दिया जाता है तो हमारे पास एक आता है। इस प्रकार से हमने पाँच सौ दस के अभाज्य गुणनखंड किए। तो हम इसके नीचे लिख देंगे कि पाँच सौ दस बराबर दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात। अगर इन संख्या को वापस मल्टीप्लाई किया जाएगा तो हमारे पास आते हैं पाँच सौ दस। इसके बाद में हमें दूसरा पॉइंट दिया गया है बानवे। हम बानवे के अभाज्य गुणनखंड करते हैं और अंतिम अंक हमें दिया गया है दो, तो हम पहले छोटी संख्या का भाग देते हैं दो का। अगर इसके अंदर भाग दिया जाएगा दो का तो हमारे पास आते हैं छियालीस, छियालीस। अंतिम अंक वापस हमारे पास छः है तो हम वापस दो का भाग देते हैं। अगर इसके अंदर दो का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं तेईस। और तेईस किस प्रकार की संख्या है, तेईस एक अभाज्य संख्या है, तो हम इसके अंदर भाग देते हैं तेईस का और नीचे आ जाएगा एक। तो हम इसके नीचे लिख देंगे कि बानवे के अभाज्य गुणनखंड किए थे हमने दो गुणा दो गुणा तेईस। हमने इसके दोनों के अभाज्य गुणन करने के बाद में हमें पूछा गया था एच सी एफ। हम निकालते हैं अभी H C F. H C F क्या होगा, दो संख्या कौन सी थी हमारे पास, पाँच सौ दस और बानवे। पाँच सौ दस और बानवे का एल सी एम निकालते हैं तो एल सी एम क्या होता है, जिस जो उपनय संख्या हो और जिसकी घात सबसे कम हो। तो देखो इसके अंदर कौन सी संख्या आ सकती है, तो इसका एल सी एम देखो, इसके अंदर दो एक बार है, इसके अंदर दो कितनी बार है, दो बार है। हमने क्या कहा था, न्यूनतम घात वाली संख्या हमें लेनी है। इसकी घात कितनी है, एक होगी, और इसकी घात कितनी होगी, दो होगी, तो हम इसकी घात को एक को ले लेते हैं। तो इस प्रकार से हम एल सी एम निकालते हैं। इसके बाद में हमें पूछा गया था एल सी एम। एल सी एम कितनी संख्या का, पाँच सौ दस और बानवे का। अब एल सी एम निकालते तो जो जितनी संख्या है अधिकतम संख्या हम उसको लेते हैं। अधिकतम संख्या कितनी दी गई हमें, दो गुणा दो गुणा, फिर कितना है तीन गुणा पाँच गुणा सात गुणा तेईस। इन संख्या को वापस मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमारे पास कितना आता है, हमारे पास आता है तेईस सौ तेईस सौ तेईस हजार चार सौ साठ, सॉरी तेईस हजार चार सौ साठ। इस संख्या को गुणा करने पर हमारे पास आता है। हम इसको अलग से रफ कार्य के तौर पर इसको गुणा करके हम देख सकते हैं। इस प्रकार से हमने एल सी एम और एल सी एम निकाल दिया। इसके बाद में हम करते हैं इसकी जांच।
जांच करते हैं। ये पॉइंट लिख दीजिए कि जांच, एग्जामिनर को पता चल जाए कि यहाँ पर जांच की गई है इसकी। तो हमें जांच करने की क्या विधि लगाई थी, ये लगाई थी कि ए गुणा B equal to H C F multiply L C M. हमें दो संख्या कौन सी दी गई है, ए दिया गया है मेरे को ये और बी दिया गया है मेरे को ये। तो एक को मैं लिखता हूं पहले पाँच सौ दस गुणा बी दिया गया है मेरे पास बानवे, फिर एल सी एम हमने अभी कितना निकाला था, तीन दो निकाला था दो, और एल सी एम हमने निकाला था तेईस हजार चार सौ साठ। अब इधर वाली संख्या को और इधर वाली संख्या को आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है, इधर वाली दोनों संख्या को और इधर वाली दोनों संख्या, अगर इसका मान दोनों का समान आता है तो हमारी ये जांच सही होती है। ठीक है, अब इन दोनों संख्या को गुणा करते हैं तो हमारे पास आता है छियालीस हजार नौ सौ बीस और इधर वापस गुणा किया जाएगा इधर वाली संख्या को छियालीस हजार नौ सौ बीस। कहने का मतलब क्या हुआ कि हमारा L H S equal to R H S है, L H S equal to sorry L H S equal to R H S है। इस प्रकार से हमने सेकंड के अभाज्य गुणन करके एच सी एफ और एल सी एम निकाले और इसकी हम सत्यता की जांच की। इसके बाद में हमें थर्ड पॉइंट दिया गया है तीन सौ छत्तीस और चौवन। हम तीन सौ छत्तीस और चौवन के अभाज्य गुणन करते हैं तो पहले हम करते हैं छत्तीस तीन सौ छत्तीस के गुणनखंड, तीन सौ छत्तीस के गुणनखंड। अगर तीन सौ छत्तीस के गुणनखंड किए जाएंगे तो अंतिम अंक कितना हमारे पास छह है, तो हम पहले भाग देते हैं दो का। अगर इसके अंदर दो का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आता है एक सौ अड़सठ। अब वापस अंतिम अंक कितना है, आठ है, तो हम छोटी संख्या का भाग देंगे। छोटी संख्या कौन सी मानी थी हमने, दो। अगर इसके अंदर दो का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं चौरासी। अब चौरासी के अंतिम अंक कितना है, चार है, तो हम वापस दो का भाग देंगे तो हमारे पास कितना आता है, बयालीस आता है। अब बयालीस आपको पता है कि हम अंतिम अंक वापस दो है तो हम इसमें दो का भाग दे सकते हैं। कितनी बार जाएगा, इक्कीस बार जाएगा। अब देखो इसका अंतिम अंक कितना आ गया, एक आ गया। अब एक आ गया तो हम दो का भाग तो दे नहीं सकते, दो से बड़ी संख्या पर चलते हैं। दो के बाद में कौन सी संख्या आती है, तीन आती है। हम तीन पर ट्राई करते हैं कि तीन पर जाता है या नहीं जाता है। अगर तीन पर देते हैं तो कितना जाता है, तीन के बारे में इक्कीस आते हैं। कितनी बार बोलने पर आते हैं, सात बार बोलने पर आते हैं, और सात या इक्कीस, और ये होगा सात, एक अभाज्य संख्या, तो हमने सात का भाग दे दिया। इस प्रकार से हमने तीन सौ छत्तीस के अभाज्य गुणनखंड निकाले। तो इसके नीचे ही हम लिख देंगे कि तीन सौ छत्तीस बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा सात। अगर इन संख्या को वापस मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमारे पास आते हैं तीन सौ छत्तीस। इसको मैं एक शॉर्टकट तरीके से लिख सकता हूं कि दो कितनी बार है, देखो वन टू थ्री फोर, तो दो की पावर लगा सकता हूं चार गुणा तीन गुणा सात। ठीक है, इसके बाद में हम निकालते हैं चौवन के अभाज्य गुणनखंड, चौवन के अभाज्य गुणनखंड। अगर इसके चौवन का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं तो देखते हैं अंतिम अंक क्या है। अंतिम अंक हमारे पास है चार, तो हम पहले देते हैं इसके अंदर छोटी संख्या का भाग। अगर इसके अंदर छोटी संख्या का भाग दिया जाएगा तो हमारे पास आते हैं सत्ताईस।
अब सत्ताईस का अंतिम अंक कितना आ गया हमारे पास, सात आता है। सात आता है तो देखते हैं कि दो के पहाड़े में तो सत्ताईस आते नहीं है, तो हम देते हैं तीन के पहाड़े में। तो इसके बाद में लेते हैं तीन के पहाड़े में। तीन के पहाड़े को कितनी बार बोला जाए कि हमारे पास सत्ताईस आते हैं। अगर मैं तीन के पहाड़े को नौ बार बोलता हूँ तो हमारे पास सत्ताईस आते हैं। तीन तो यहाँ नौ थे, अब कितना आया यहाँ पर तीन आ गया। अब तीन के पहाड़े को तीन बार बोलेंगे, एक बार बोलेंगे तो हमारे पास चौवन आते। अब इसको गुणा करके देख सकते हो आप, तीन दया नौ, नौ तीन सताई, सताई दूनी चौवन, तो हमारे पास चौवन प्राप्त होते हैं। तो चौवन के नीचे लिख देंगे हम चौवन बराबर दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। अब इसको हम इसी भी तरीके रूप से लिख सकते हैं। दो की पावर कितनी है, दो एक बार है तो एक लिख दिया, गुणा तीन कितनी बार है, तीन बार है, तो हमने तीन की पावर तीन लगा दी। अब हमें पूछा गया था इसका एच सी एफ और एल सी एफ। हम निकालते हैं पहले इसका H C F. H C F में हमें दो संख्या दी गई थी, तीन सौ छत्तीस और चौवन, तीन सौ छत्तीस और चौवन। अब हमें एच सी एफ का पता है कि जो उपनिवेश संख्या होती है जिसकी घात न्यूनतम होती है वह हम लिखते हैं। तो इसके अंदर न्यूनतम संख्या कौन सी है, कौन सी उपनिवेश आएगी। देखो इसके अंदर दो की पावर कितनी है, एक है। इसके अंदर तीन की पावर कितनी है, एक है। तो हम लेते हैं दो संख्या, दो गुणा तीन बराबर दो को तीन से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास आते हैं छः। इस प्रकार से हम एच सी एफ निकालते हैं। इसके बाद में बात की जाए एल सी एम की, तो एल सी एम निकालते हैं तीन सौ छत्तीस और चौवन की। हम जितनी संख्या है, जो बड़ी से बड़ी संख्या है, जितनी बार है हम उसको लिखते हैं। हमारे पास दो कितनी बार है, दो हमारे पास है चार बार, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा। आगे तीन हमारे पास कितनी बार है, तीन बार, तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा। इसके बाद में कौन सी संख्या हमारे पास, यहाँ पर देखो सात है, सात यहाँ पर एक बार है, एक बार है, तो हम लेते हैं यहाँ पर सात। इन सभी संख्याओं को गुणा किया जाएगा तो हमारे पास आता है तीन हजार चौबीस। इस इसको आप रफ कार्य के तौर पर करके देख सकते हो अलग से, ये आपके मैटर में नहीं रहेगा, इसको बाहर से अलग से आप मल्टीप्लाई कीजिए। इसके बाद में हम करते हैं जांच। जांच देखिए, जांच इसी विधि से होगी जो हमने ए गुणा बी, ए गुणा B H C F multiply L C M. A हमारे पास कौन सी संख्या दी गई थी, तीन सौ छत्तीस दी गई थी, गुणा बी कौन सी संख्या दी गई थी, चौवन दी गई थी। अब ऐसे हमने यहाँ पर कितना निकाला था, देखो ऐसे हमने निकाला था छः, तो छः लिख दो। एल सी एम कितना निकाला था, तीन हजार चौबीस। कहने का मतलब क्या, एक पक्ष ये और दूसरा पक्ष ये, अगर इन दोनों संख्याओं को मल्टीप्लाई किया जाए और इन दोनों संख्याओं को मल्टीप्लाई किया जाए, अगर इन दोनों संख्याओं का मान अगर इतना आता है तो इनका भी इतना ही आना चाहिए, तब तो हमारी ये विधि सही है। अब तीन सौ छत्तीस को चौवन को गुणा करते हैं तो हमारे पास आता है अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस और इधर गुणा करते हैं तो हमारे पास आता है अठारह हज़ार चालीस चौवालीस। इसका मतलब क्या हो गया कि L H S L H S equal to R H S. इस प्रकार से हमने दोनों तीनों पॉइंटों के अभाज्य गुणन करके एच सी एफ और एल सी एम निकाला, उसके बाद में हमने सत्यता की इसकी जांच की। इस प्रकार से हमारा दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट होता है और हम करते हैं तीसरा क्वेश्चन।
इसके बाद में हमें क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया है स्क्रीन पर कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एच सी एफ व एल सी एम ज्ञात कीजिए। हम फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन में एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात किया था, इसी प्रकार से हम एच सी एफ और एल सी एम याद करते हैं। तो इसमें हमें फर्स्ट पॉइंट दिया गया है बारह, पंद्रह और इक्कीस। बारह, पंद्रह, इक्कीस। हम पहले बारह का एच सी एफ निकालते हैं। तो बारह का एच सी एफ क्या होगा, अंतिम अंक कितना हमारे पास दो है, तो हम सबसे छोटी संख्या लेते हैं दो, और दो के पाड़े में बारह कितनी बार बोलने पर आते हैं, छह बार बोलने पर आते हैं। अब छह के पाड़े दो के पाड़े में वापिस छह आते हैं, कितनी बार बोलने पर, तीन बार बोलने पर। अब तीन कि, किस प्रकार की संख्या है, अभाज्य संख्या है, तो हम तीन लिख देंगे। तो बारह के अभाज्य गुणनखंड हो गए दो गुणा दो गुणा तीन। इसके बाद में हमें दूसरी संख्या दी गई है पंद्रह, पंद्रह के अभाज्य गुणन कर, करते हैं हम, तो अंतिम अंक कितना है, पाँच है, तो इसमें दो का भाग तो जाएगा नहीं। इसके बाद में हम लेते हैं संख्या अगली तीन, तीन के पहाड़े में पंद्रह कितनी बार बोलने पर आते हैं, पाँच बार बोलने पर आते हैं। अगर पाँच बार बोलने पर आते हैं तो हमने पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड हो गए हमारे कि पंद्रह गुणा तीन गुणा पाँच। इस प्रकार से हमने पंद्रह के अभाज्य गुणन कर लिए। इसके बाद हम अभाज्य गुणन करते हैं इक्कीस के। अब इक्कीस के अंदर अंतिम अंक कितना हमारे पास एक है, तो दो के पहाड़े में तो आएगा नहीं, तीन का पहाड़ा देंगे, तो तीन के पहाड़े में इक्कीस कितनी बार बोने पर आते हैं, सात बार बोने पर आते हैं। और सात आपकी किस प्रकार की संख्या है, सात आपकी अभाज्य संख्या है, तो सात में हम सात का भाग देंगे तो एक आएगा। तो हम इसके नीचे लिख देंगे इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड हो गए तीन गुणा सात। अब हमें पूछा क्या गया था, एच सी एफ और एल सी एम पूछा गया था। एच सी एफ हम निकालते हैं पहले कि एच सी एफ और इस संख्या के एच सी एफ के आगे ब्रैकेट में लिख देते हैं हम, जो जितनी संख्या दी गई हमें वो बारह, पंद्रह और इक्कीस, इन तीनों संख्या को हमें एच सी एफ पूछा गया। हम मैंने क्या कहा था कि एच सी एफ उपनय संख्या होती है और जो जिनके गुणनखंड है उनकी न्यूनतम घात हमारी एच सी एफ कहलाती है। तो हम इसके अंदर देखते हैं कि न्यूनतम घात कौन सी है। इसके अंदर दो है, इसके अंदर दो नहीं है, इसके अंदर भी दो नहीं है, इसके अंदर तीन एक बार है, इसके अंदर भी तीन एक बार है और इसके अंदर भी तीन एक बार है। तो इसका एच सी एफ हो जाएगा हमारे पास तीन। इसके बाद में हमें पूछा गया था एल सी एम। एल सी एम कौन सी संख्या का पूछा गया था, बारह का, पंद्रह का और इक्कीस का। इसका एल सी एम निकालते हैं तो जो जितनी अधिकतम घातें होती हैं हम उनको लेते हैं। तो इसके अंदर अधिकतम घातें कितनी है, देखो दो बार तो ये है, तो दो गुणा दो और आगे कितना है तीन, तीन के बाद में कितना है पाँच गुणा सात। अगर इस संख्या को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है चार सौ बीस। आप एक रफ तौर तौर पर कार्य करके इसका देख सकते हैं। हमें एल सी एम और एल सी एम पूछा गया था और हम एल सी एम और एल सी एम निकालिए। अगर हमें पूछा जाता है कि इसकी सत्यता की जांच करो तो हम इसकी सत्यता की जांच कर सकते थे। इसके बाद में बी पॉइंट में हमें दिया गया है सत्रह, सत्रह, तेईस और उनतीस। पहले हम सत्रह के अभाज्य गुणन करते हैं तो आपको इस बात का पता है कि हमने लास्ट कक्षा में पढ़ा था कि अभाज्य संख्या, तो हमारे पास सत्रह क्या है, अभाज्य संख्या है। तो हम सत्रह के अभाज्य संख्या में सत्रह का भाग देते हैं तो हमारे पास आ जाता है एक। तो इसके नीचे लिख देते हैं कि सत्रह के गुणनखंड हो गए हमारे पास सत्रह गुणा एक। इसके बाद में हमें दूसरा दिया गया है तेईस और तेईस के अभाज्य गुणन करते हैं हम, तो आपको ये भी पता है कि सत्रह अभाज्य संख्या है तो तेईस में हमारी अभाज्य संख्या है, तो तेईस के अंदर हम तेईस का भाग देंगे तो हमारे पास आएगा एक। तो हम सत्रह के तेईस के अभाज्य गुणनखंड लिखते हैं तेईस गुणा एक। इसके बाद में हमें दिया गया है उनतीस, उनतीस के अभाज्य गुणनखंड करते हैं हम, तो उनतीस के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो हमें भी पता है, ये भी पता है कि ये भी अभाज्य संख्या है, तो इसके अंदर अभाज्य संख्या होने से हम इसका उनतीस का भाग देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एक। तो हम लिख देंगे उनतीस के अभाज्य गुणनखंड उनतीस गुणा एक। अब हमें पूछा गया था एच सी एफ और एल सी एम। हम पहले निकालते हैं इसका H C F. H C F कौन सी संख्या थी हमारे पास, सत्रह, तेईस और उनतीस। एच सी एफ हम मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि एच सी एफ क्या होता है कि जिस जो संख्या उपनिष्ठ गुणनखंड की और जिसके न्यूनतम घात हो वह आपका एच सी एफ होता है। अब देखो कॉमन कौन सी संख्या है, कॉमन एक संख्या एक है, इसमें भी इसमें भी एक है और इसमें भी एक है, तो हमारा एच सी एफ हो जाएगा यहाँ पर एक। इसके बाद में बात की जाए एल सी एम की, तो एल सी एम हमारे पास सत्रह का, उनतीस का, सॉरी तेईस का और उनतीस का हमें एल सी एफ पूछा गया था। तो क्या है कि जितनी अधिकतम घातें हैं उसका हम एल सी एम निकालते हैं। तो हमारे पास कौन सी संख्या है गुणनखंड के अभाज्य की, सत्रह, तेईस और उनतीस। इन सभी संख्याओं को हम गुणा करते हैं तो हमारे पास जो प्राप्त संख्या ही हमारा क्या कहलाती है, एल सी एम कहलाती है। तो हम इन संख्या को सभी को गुणा कर सकते हैं और गुणा करते हैं तो हमारे पास आता है ग्यारह हजार तीन सौ उनचालीस। इस प्रकार से हमने इसका एल सी एम निकाल लिया। इस प्रकार से हमें दो पॉइंट दिए गए थे, हमने दोनों पॉइंटों के अभाज्य गुणनखंड करके हमने एच सी एफ और एल सी एम निकाल लिया। इसके बाद में हम क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। फोर दिया गया है जो कि स्क्रीन पर है, एच सी एफ तीन सौ छः कोमा छः सौ सत्तावन बराबर नौ दिया है और एल सी एम तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन का हमें ज्ञात करना है। हमें एच सी एफ यहाँ पर दिया गया ऑलरेडी और हमें एल सी एम ज्ञात करना है। हमें लास्ट क्वेश्चन में क्या किया था कि हमें एच सी एफ और एल सी एम दोनों ज्ञात करने थे इस बट इस क्वेश्चन में एच सी एफ दिया गया नौ है और हमें क्या ज्ञात करना क्या है, एल सी एम ज्ञात करना है। हमें ए और बी दो संख्या दी गई है तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन, तो हम उसी फॉर्मूले से करते हैं जिस फॉर्मूले से हमने लास्ट क्वेश्चन की जांच की थी। तो हम यहां पर लिखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। तो आंसर इसमें यह रहेगा कि क्या होता है कि ए गुणा बी बराबर H C F multiply L C M होता है। अब इसको हम दूसरे तरीके से ये लिख सकते हैं कि H C F multiply L C M equal to A Guna B. मैंने इस फॉर्मूले का यूज कर रहा हूं और इसके बाद भी हम करते हैं। हमें क्या दिया गया था, एच सी एफ दिया गया था, दो संख्याओं का कितना, नौ। तो मैं एच सी एफ की जगह पर लिख देता हूं नौ गुणा, हमें क्या पूछा गया, हमें दोनों संख्याओं का एल सी एम पूछा है, तो मैं एल सी एम को एल सी एम रख देता हूं। इसके बाद में ए कौन सी संख्या थी मेरे पास, ए थी मेरे पास तीन सौ छह गुणा बी कौन सी संख्या थी छह सौ सत्तावन। मैंने जैसा फॉर्मूला था मेरे पास वैसा वैसा मैंने रख दिया। अब हमें क्या करना है, जो नौ गुणा एल सी एम है, आपको पता है कि जो गुणा के अंदर संख्या होती है वो दूसरे पक्ष में जाती है तो वो भाग के अंदर आ जाती है, डिवाइड के अंदर आ जाती है। तो मैं यहाँ से इसका डिवाइड लेता हूँ, तो मैं यहाँ से ये कर दूंगा कि एल सी एम बराबर तीन सौ छह गुणा छह सौ सत्तावन, जो इसके अंदर गुणा के अंदर संख्या थी वह आ जाएगी अभी भाग के अंदर। मैंने इस संख्या को भाग के अंदर रख दिया। अब अगर इसको भाग के अंदर रखाऊं तो आपको पता है तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन बड़ी संख्या हो जाएगी। इसको मैं गुणा करूंगा फिर इस नौ का भाग दूंगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा, टाइम वेस्ट ज़्यादा लगेगा। इसके लिए मैं इसको काटता हूँ। पहले नौ के पहाड़े से हम तीन सौ छत्तीस को काटेंगे तो नौ के पहाड़े को हम चौंतीस बार बोलते हैं तो हमारे पास आता है तीन सौ छह। तो मैंने नौ के पहाड़े से तीन सौ छह को काट दिया, कितनी बार में, चौंतीस बार में। अब जो मेरे पास संख्या बची है इसका करता हूं मैं गुणा, चौंतीस गुणा छह सौ सत्तावन, इन दोनों संख्याओं को गुणा करते हैं हम तो हमारे पास क्या आता है, जो आप एक रफ तौर पर कार्य करके देख सकते हो, क्योंकि एग्जाम के अंदर हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कंप्लीट होने के बाद में हम पढ़ते हैं अगली क्लास के अंदर, और अगली क्लास में पढ़ने के बाद में हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज एक पॉइंट एक। आपको जितना पढ़ाया गया है वो अच्छी तरह से समझ में आ गया, आप इसके नोट्स बनाइए और इसके बाद में मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर part number second exercise one point two के अंदर।